आज के वीडियो में रक्ताधान अथवा blood transfusion को चित्र सहित समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। रक्ताधान को अंग्रेजी में blood transfusion कहा जाता है और आम बोलचाल की भाषा में खून चढ़ाना कहते हैं, खून चढ़ाना कहा जाता है। रक्ताधान या blood transfusion की अगर परिभाषा पूछी जाए तो रक्त या रक्त आधारित उत्पादों को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के परिसंचरण तंत्र में स्थानांतरित करने की प्रक्रिया रक्ताधान कहलाती है। मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रक्त को चढ़ाने की प्रक्रिया ही रक्ताधान कहलाती है। वो भी कहाँ? तो नसों में। मतलब खून चढ़ाना अथवा blood transfusion एक मेडिकल प्रक्रिया है जिसमें दान किया गया खून एक पतली नली से मानव हाथ की नस में चढ़ाया जाता है। इस प्रक्रिया से किसी का जीवन बचाया जा सकता है। अगर किसी को चोट या किसी ऑपरेशन की वजह से खून अधिक बह जाता है तो इस प्रक्रिया से खून चढ़ाकर उसे बचाया जा सकता है। अब यदि पूछा जाए कि रक्तदान दिवस कब और क्यों मनाया जाता है तो बताएंगे विश्व रक्तदान दिवस की स्थापना 2004 में WHO के द्वारा की गई थी। लोगों को रक्तदान के लिए बढ़ावा देने और रक्तदाता का आभार जताने के लिए हर साल 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। 14 जून को इस दिवस को मनाने का उद्देश्य रक्तदान को प्रोत्साहन देना और उससे जुड़ी भ्रांतियों को दूर करना है। मतलब जो जरूरतमंद होते हैं, जरूरतमंदों को खून उपलब्ध कराना ताकि खून की कमी से किसी मरीज की जान ना जाए। अब अगर पूछा जाए विश्व रक्तदान दिवस किसने शुरू किया था, तो कार्ल लैंडस्टीनर ने विश्व रक्तदान की शुरुआत की थी। ऑस्ट्रेलियाई जीवविज्ञानी और चिकित्सक कार्ल लैंडस्टीनर का जन्म 14 जून को हुआ था और इन्हीं के जन्मदिन पर यानी 14 जून को ही विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। इन्हें आधुनिक रक्त आधान का संस्थापक माना जाता है। अब अगर पूछा जाए कि रक्तदान कौन नहीं कर सकता है, तो ब्लड डोनेट करने वाले को किसी भी प्रकार का हृदय रोग नहीं होना चाहिए। जो ब्लड डोनेट कर रहा है, रक्तदान कर रहा है, उसमें किसी भी प्रकार का हृदय रोग नहीं होना चाहिए। अगर आपने 6 महीने पहले भी टैटू बनवाया है तो ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको hepatitis B, hepatitis C, tuberculosis, leprosy, HIV का इन्फेक्शन है तो भी ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हैं। सिस्टोलिक और diastolic blood pressure level normal होना चाहिए, वरना नॉर्मल ना होने पर ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हैं। चलिए जानते हैं कि कौन सा व्यक्ति रक्तदान कर सकता है। तो डॉक्टर्स के अनुसार कोई भी स्वस्थ वयस्क पुरुष और महिला दोनों रक्तदान कर सकते हैं। पुरुष हर तीन महीने में एक बार रक्तदान कर सकते हैं, जबकि महिलाएं हर चार महीने में दान कर सकती हैं। वहीं ब्लड डोनेट करने वाले की न्यूनतम आयु 18 साल होनी चाहिए और अधिकतम आयु 60 साल की उम्र होनी चाहिए। यानी न्यूनतम आयु 18 साल है और अधिकतम आयु 60 साल की उम्र वाले लोग खून डोनेट कर सकते हैं। आपको बता दें कि 2023 के लिए विश्व रक्तदाता दिवस की थीम है खून दो, प्लाज्मा दो, जीवन साझा करो, अक्सर साझा करो। ये 2023 के लिए विश्व रक्तदाता दिवस की थीम है। आपको बताते चलें कि रुधिर चढ़ाने या खून चढ़ाने या रक्त चढ़ाने की प्रक्रिया क्या होती है। तो रक्त चढ़ाने की प्रक्रिया सरल और सीधी है। लगभग 450 मिलीलीटर रक्त एक दाता के हाथ की नस के माध्यम से निकाला जाता है और हाइपोडर्मिक सिरिंज और एक प्लास्टिक ट्यूब के माध्यम से बैग में या बोतल में इकट्ठा किया जाता है। अब रक्त के थक्के को रोकने के लिए सोडियम साइट्रेट डाला जाता है। प्राप्तकर्ता यानी जिसको खून चढ़ाना है, प्राप्तकर्ता में रक्त चढ़ाने में प्राप्तकर्ता की बांह की नस में गुरुत्व द्वारा चढ़ाया जाता है। प्रक्रिया धीरे धीरे पूरी की जाती है। प्राप्तकर्ता में 450 मिलीलीटर रक्त डालने के लिए लगभग दो घंटे का समय लग जाता है। बताते चलें कि रक्त चढ़ाने की प्रक्रिया में रुधिर आधान से पहले डॉक्टर उस रुधिर का निरीक्षण करते हैं। रुधिर चढ़ाने से पहले क्या करते हैं? रुधिर की जांच की जाती है, क्योंकि यह रुधिर रोगी के रुधिर से सुसंगत होना चाहिए। अगर कुसंगत होगा तो जीवन खत्म हो सकता है। और रुधिर आधान द्वारा मलेरिया, सिफिलिस, एड्स व हेपेटाइटिस रोगों के संचरण की संभावना भी रहती है। इसीलिए रुधिर दान करने वाले व्यक्तियों के रुधिर की जांच भी होनी चाहिए। चलिए जानते हैं कि रक्तदान की आवश्यकता क्यों है। तो नंबर एक आवश्यकता क्यों होगी? सर्जरी। एक बड़ी सर्जरी के दौरान अधिक मात्रा में रक्त निकल जाता है, जिसे तत्काल रक्तदान की मदद से पूरा किया जा सकता है। फिर दूसरा है रक्तपलता। यदि कोई तीव्र रक्तपलता से पीड़ित है तो उसके शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या सामान्य स्तर से काफी कम हो जाती है। इसलिए उनके जीवन को बचाने का एकमात्र तरीका उनके शरीर में बहुत सारी ताजा लाल रक्त कोशिकाओं को डालना होता है। फिर तीसरा है कैंसर।
आमतौर पर ल्यूकेमिया या रक्त कैंसर वाले रोगियों में गंभीर एनीमिया से पीड़ित होने की संभावना सबसे अधिक होती है। इसके अलावा कीमोथेरेपी और विकिरण अक्सर लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन की क्षमता को कम करते हैं। इस प्रकार समय पर रक्तदान इन कैंसर रोगियों को बचा सकता है। फिर अगला है आंतरिक रक्तस्राव। अल्सर या अन्य गंभीर पाचन विकारों के कारण पाचन तंत्र में चोट लगने से अत्यधिक रक्तस्राव हो सकता है, तो रोगी को कभी-कभी रक्ताधान की आवश्यकता हो सकती है। फिर अगला है आकस्मिक चोटें। जब कोई व्यक्ति किसी दुर्घटना के दौरान गंभीर रूप से घायल हो जाता है तो बहुत सारा रक्त बह जाता है, इसलिए उस व्यक्ति को रक्त आधान की आवश्यकता होती है। फिर अंतिम है गंभीर बीमारी। कुछ रक्त विकार जैसे सिकल सेल एनीमिया रोग और हीमोफीलिया रोग में अक्सर मरीजों की जान बचाने के लिए खून चढ़ाने की जरूरत पड़ती है, तो इन कारणों की वजह से रक्तदान की आवश्यकता पड़ती है। चलिए अब ब्लड डोनेशन से जुड़े कुछ रोचक तथ्य बता देते हैं, जिसमें से पहला है रक्तदान करते हुए डोनर के शरीर से केवल एक यूनिट रक्त ही लिया जाता है, यानी डोनर जो होता है उसके शरीर से केवल एक यूनिट रक्त ही लिया जाता है। एक औसत व्यक्ति के शरीर में 10 यूनिट यानी 5 से 6 लीटर रक्त होता है, हम सभी लोग जानते हैं और पिछले वीडियो में मैंने आपको समझाया भी था। फिर अगला है, कई बार केवल एक कार एक्सीडेंट या दुर्घटना में ही चोटिल हुए व्यक्ति को 100 यूनिट तक के रक्त की जरूरत पड़ सकती है। फिर अगला, एक बार रक्तदान से आप 3 लोगों की जिंदगी बचा सकते हैं एक बार। फिर अगला, भारत में सिर्फ 7% लोगों का ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव है, सिर्फ 7%।